ठीक है, आप एक LT Spice software आपने इंस्टॉल कर लिया। इसके बाद आपको सबसे पहले एक फोल्डर क्रिएट करना है आपके डेस्कटॉप पे या किसी भी लोकेशन पे जहां आप चाहते हो। Lab E C seven zero one के नाम से या आप अपने नाम से भी कर सकते हैं, लैब मैनुअल या जो भी है। Then open this folder, ठीक है, किया है यहाँ तक सबने। अब जब ये फोल्डर आप ओपन करेंगे then आपको इस पे जाना है न्यू पे, और यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो होता है उस पे क्लिक करना आप, ठीक है। तो ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आपका हो जाएगा ओपन, ठीक है। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को मुझे रीनेम करना है, फॉर एग्जांपल जैसे मैं करता हूँ लूप वन डॉट, अब ये तो टीएक्सटी फाइल है तो टेक्स्ट के नाम से आएगी। जब हम इसको ओपन करेंगे तो ये क्या होगी, एक टेक्स्ट फाइल होगी। अब इसको इसलिए अपन ने ओपन किया है क्योंकि इसके अंदर हमें कुछ भी एक एक्स वाई जेड कुछ भी एक कोड लिखना है, ठीक है। Suppose this is our code, ठीक। सेव किया अपन ने इसको, ये सेव हो गया। बट ये it is not executable by the LT Spice software. तो अब अपन इसको क्या करेंगे, LT Spice software में एग्जीक्यूट करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, रीनेम करेंगे, और जब भी आप एक नई टेक्स्ट फाइल बनाते हैं किसी उसके लिए तो आप बनाएंगे loop, for example loop one नाम लिखा है मैंने, then dot S P. ये स्पाइस फाइल का सिंटैक्स है जो कि उसका सिमुलेटर इसी पर्टिकुलर फाइल को एग्जीक्यूट करता है। तो हम इसको loop one dot S P जो भी नाम लिखे अपन, mesh analysis, loop analysis, K C L, K V L, उस तरह से आप उसका नाम लिखेंगे loop one dot S P और एंटर करेंगे, ठीक है। अब ये जब अपन ने एंटर करा तो ये नाम तो अपन ने दे दिया, बट अभी भी ये टेक्स्ट फाइल है, ठीक है। तो इसको ओपन करने के लिए जब अपन जाएंगे ओपन विथ ओपन, हाँ जी, जब आप फोल्डर क्रिएट करोगे तो एक टेक्स्ट फाइल उसमें न्यू टेक्स्ट फाइल जाके टेक्स्ट फाइल क्रिएट करना होगी। अब इस टेक्स्ट फाइल में अभी आप, मैंने अभी कुछ नहीं लिखा है, ब्लैंक है वो। टेक्स्ट फाइल का एक नाम लिया अपन ने लूप वन, जैसे मैं इसको डिलीट कर रहा हूं फिर से बता रहा हूं। अपन ने फोल्डर ओपन किया, then go for, uh, text document, then text document में आप लिखेंगे लूप वन डॉट एस पी या लूप वन हटाओ, अपन लिखते हैं के वी एल dot S P and save. अब ये वाला फ़ाइल नेम अपन ने दे दिया। ठीक है, इसके बाद आपको एक और काम करना है, क्योंकि केवीएल जब भी आप बनाएँगे, अभी तो आपने कुछ नहीं लिखा, लेकिन इसको अपन को LT Spice software में रन करना है तो हमें वो वाला एक्सटेंशन भी देखना पड़ेगा जो एसपी फ़ाइल से चलता है। तो वो एलटी सिमुलेटर है जो कि अभी शो नहीं हो रहा तो आप क्या करो, ऑर्गेनाइज में जाओ, फोल्डर एंड सर्च ऑप्शन में जाइए, यहाँ पे आके व्यू करें, और इसमें एक ऑप्शन होता है hide extension for known file types, तो इसको डिसेबल करो, अनटिक कर दो इसको, then apply, then okay. ठीक है, अब क्या है यहाँ पे देखो, हमने जो फ़ाइल नेम दिया था ना, वो इसलिए आप सिलेक्ट हो गया था क्योंकि KVL dot S P dot text ले लिया इसने। टेक्स्ट फ़ाइल ही ऑटोमेटिक है, बट ये जो टाइप दिख रहा है सबको यहाँ पे दिख रहा होगा, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट दिख रहा है, ये टेक्स्ट हमें नहीं करना, हमें करना है एसपी फ़ाइल, मतलब स्पाइस फ़ाइल। तो उसके लिए अपन क्या करें, रीनेम करें और ये टेक्स्ट वाला सिंटेक्स यहाँ से डिलीट करके सेव करें। अब देखो सेव कर रहा, जैसे ही सब लोग देख रहे हो स्क्रीन पे, जैसे ही अपन ने इसको सेव किया, ये क्या बोल रहा है, if you change a file name extension the file might become unusable, are you sure you want to change it. तो अपन यस करेंगे। अब जितने लोगों के सिस्टम में LT Spice download है वो यहाँ से एक्सटेंशन ले लेगा। ये देख रहे हो विंडो पे एसपी का एक्सटेंशन, इसका एग्जीक्यूटिबल फ़ाइल इसकी बन गई है। अब अपन राइट क्लिक करके अगर इसको बोलेंगे ना कि ओपन विथ, तो ये अपने आप इसने ले लिया spice simulator versus schematic capture. अब इस पे आप क्लिक करोगे ना तो ये बोल रहा है एम्प्टी नेटलिस्ट फ़ाइल, तो ये डायरेक्टली इसने यहाँ से ओपन कर दिया आपका LT Spice. क्लियर हुआ ये चीज? सब लोग अपने अपने लेवल पे प्रैक्टिस करके यहाँ तक आओ सबसे पहले। Okay, you can go through the organize, then folder and search option, then click on view. अब यहाँ पे ये जनरली सबके सिस्टम में व्यू में जाके hide extension for known file types ये वाला टिक होता है। तो हमें क्या करना है, इसको अनटिक करना है, apply and okay, that's all. ठीक है, अब आपको ये जो केवीएल फ़ाइल अपन ने बनाई है इसमें हमें कोड लिखना है। ठीक है, तो कोड लिखने के लिए हम एक सर्किट लेंगे, सिंपल सा मैं एक सर्किट के एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ से।
फॉर एग्जाम्पल ये सर्किट सबको दिख रहा है, हम केवल इसका ये वाला पार्ट लेते हैं, या छोड़ो हम एक सर्किट डिजाइन ही कर लेते हैं। अपन यहाँ से जाके एक, एक, एक सर्किट बनाते हैं। ये प्लस माइनस, एक रजिस्टर यहाँ लिया, एक रजिस्टर यहाँ लिया और एक ये। This is R one, this is R two and this is V one, ठीक है। और इसकी वैल्यू अपन ले लेते हैं फाइव वोल्ट, ठीक है। आर वन को अपन ले लेते हैं टू ओम, इसको ले लेते हैं टू ओम, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? या टू ओम की जगह अपन इसको थोड़ा सा वैसा कर लेते हैं, फाइव कर लेते हैं, फाइव ओम, यहाँ भी कर लेते हैं फाइव ओम, दोनों फाइव फाइव ओम के हैं, ठीक है ना, R one and R two. ये डायग्राम सबको क्लियर हुआ?
सर आप म्यूट हो, आवाज़ नहीं आ रही।
हाँ तो सबको मैश एनालिसिस तो याद होगी, ठीक है? कि अपन उसमें जब मैश लूप एनालिसिस करते थे तो अपन नोड के नाम लिखते थे, उसके बाद उसका स्टार्ट करते थे। तो हमने इस सर्किट में क्या लिया है, एक वोल्टेज सोर्स लिया है, इससे कनेक्टेड है R1 और उससे कनेक्टेड है R2 और लूप क्लोज हो गया। अब अपना काम क्या है कि इसमें अपन को नोड के नाम देना है तो यहाँ एक नोड ले लिया वन, यहाँ एक नोड ले लिया टू, और ये जो बॉटम एंड है इसको अपन ग्राउंड मानते हैं क्योंकि ये ग्राउंड से कनेक्टेड है, ठीक है। अब हम इसका स्पाइस कोड कैसे लिखते हैं अब अपन वो देखेंगे, ठीक है। तो अपन यहाँ पे गए, ठीक है। अब हम इसका स्पाइस कोड स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले अपन लिखेंगे V1, capital V1, name of the source, उसके बाद इसका पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल। तो पॉजिटिव टर्मिनल का नोड का नाम, तो पॉजिटिव टर्मिनल का नोड है वन, नेगेटिव है आपका किस किस के बीच कनेक्टेड है, वन और जीरो के, तो वन एंड जीरो, और उसके बाद उसकी वैल्यू क्या है, तो अपन यहाँ लिखेंगे फाइव we, ठीक है। फाइव we मतलब पाँच वोल्ट का सोर्स आपने यूज किया हुआ है आपके सर्किट में, और सेमी कॉलन। नेक्स्ट, अब अपने पास अगला क्या है, आर वन, ठीक है, आर वन। अब क्या करूँ मैं, कोई बताएगा? नोड का नाम लिखना है और करंट ड्रॉप होता है या करंट जिस डायरेक्शन में फ्लो होता है उस डायरेक्शन में अपन को लिखना होता है। तो मैं फिर से एक एनोटेशन यूज करता हूँ, पिंक कलर का ले लेता हूँ। जैसे यहाँ से करंट फ्लो होगा, आपको सबको मालूम है कि करंट कैसे फ्लो होगा, इस तरह से फ्लो होगा, ठीक है ना। तो फ्लो फ्लोइंग डायरेक्शन क्या है, वन से टू और टू से जीरो, ठीक है। तो हम यही वाली चीज यूज करेंगे। आर वन जो है this is one to two और इसकी वैल्यू क्या है, फाइव ओम्स, ठीक है। एक मिनट में इसका वो देख लूँ, ठीक है। Are to पे चले जाओ।
It is connected between node number zero से node number two to zero, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ फ्लो जो भी है वो अपन को देखना है। अब इसके आगे आप यहाँ लिख भी सकते हो एक कमेंट लगा के, resistor R1 connected between 1 and 2 node and current flowing from 1 to 2। इसलिए हमने पहले 1 लिखा है फिर 2 लिखा है, ठीक है। सेकंड में भी यही है। तो ये तीनों हो गए खत्म। अब इसके बाद जो आपको लिखना है ऑपरेटिंग पॉइंट, अ, एनालिसिस होती है ये, ये जो ऑपरेटिंग पॉइंट है इसके 1 2 और 0 उसकी एनालिसिस, तो dot OP semicolon then dot end. तो ये जो आपका, अ, कोड है ये हो गया है। आप चाहो तो इसको सेव करो, है ना। सेव करने के बाद आप इसको, ये एक बच्चे का आइकन दिख रहा है दौड़ते हुए, रन, ठीक है, तो इस पे रन पे क्लिक करो। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हो। ऑपरेटिंग पॉइंट्स 1 2, तो अपना we one था 5 वोल्ट्स, we to जो है अपना मतलब नोड 2 पर 5 वोल्ट यहाँ से जाएगा और 5 ओम का करंट है, तो we upon are, यहाँ पे ड्रॉप कितना होगा, 2.5 वोल्ट यहाँ होगा, 2.5 वोल्ट यहाँ होगा, तो नोड 2 पे कितना वोल्टेज होगा, ड्रॉप हो गए 2.5 वोल्ट बचेगा, 2.5, ठीक है। और I R to, अब current flowing through R two कितना होगा, 0.5 ampere, and current flowing through R one it is 0.5 ampere, ठीक है। ये सबको क्लियर हुआ?
यस।
कुल मिला के रीडिंग तो ठीक है, वोल्टेज करंट और डिवाइस सब इसने बता दिया। और सोर्स में जैसे we one volt है उसमें जो करंट फ्लो हो रहा है उसने क्या बताया, उसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो कितना हो रहा है, माइनस पॉइंट फाइव। तो माइनस का साइन हमने पहले भी ये किया है कि जो माइनस का साइन मतलब इसमें पावर डिलीवर हो रही है और बाकी सु-, अ, जो स-, हैं वो पावर एब्जॉर्ब कर रहे हैं। R one and R two are absorbing element, तो पावर डिसिपेट या डिलीवर इसमें एब्जॉर्ब हो रही है, और we one source है वहाँ पे पावर डिलीवर हो रही है, ठीक है ना। तो समझ में आ गया सबको? तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसमें काम करना, और इस पे कुछ अच्छे, अ, जो, अ, हम लोग इसमें देखेंगे, अ, अब हम अपने कुछ क्वेश्चंस जो करेंगे, वो अपन इसमें देखेंगे नेक्स्ट क्लास से, है ना? तो आप लोग इसी Circuit को रन करके एक बार देखो और और भी कई चीज़ें जैसे जैसे अपन एक्सप्लोर करेंगे, वैसे वैसे मैं आपको बताता जाऊँगा।
Hello sir.
तो आज आपका पर्पस है आप इसको इंस्टॉल करें, जिसके सिस्टम में नहीं हो रहा है और जिसके सिस्टम में हो गया है, वो अपने रैंडम कोई भी क्वेश्चन उठाएँ नेटवर्क एनालिसिस का, जिसमें इंडिपेंडेंट सोर्स हो, और उसके थ्रू आप यहाँ पे ये वाली कोडिंग करके देखो, ठीक है? बाकी का जो भी है वो अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे नेक्स्ट लैब में, ठीक है बच्चों?
हेलो.
यस हाँ जी, बोलो अवधेश।
हेलो. सर मुझे एक बार फिर से बता दीजिए ना फोल्डर कैसे बनाया आपने?
कौन सा फोल्डर?
स्टार्टिंग से। सर जहाँ पे आपने ये स्पाइस वाला किया था ना?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फोल्डर तो बेटा सिंपल आपको ये जैसे एक फोल्डर क्रिएट करना है, सभी को आता है है ना? आप कोई फोल्डर क्रिएट करना है किसी भी नाम से, उसको ओपन करना है।
डेस्कटॉप पे फोल्डर क्रिएट करना है।
जब आप ओपन करोगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक टेक्स्ट फ़ाइल के लिए सबसे पहला काम आप करो, फोल्डर ऑप्शन में जाओ तो वो मिलेगा ऑर्गेनाइज में जाके फोल्डर एंड सर्च ऑप्शन। फिर यहाँ से आप व्यू में जाएँगे और यहाँ वाला hide extension for known file type पे जो टिक होता है उसको हटा देंगे, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। अब यहाँ पे आप राइट क्लिक करके एक टेक्स्ट कहाँ गया, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, इस पे क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो गया। अब यहाँ पे आप अपने हिसाब से लिख लो लूप टू, ठीक है, और इसका एक्सटेंशन आप दे दो डॉट एस पी, टेक्स्ट हटा दो। तो ये जो एक्सपी एक्सटेंशन है ये डायरेक्टली कौन सा ले लेगा, एस LT Spice का कोड, ठीक है। और ये मैसेज आएगा इसमें यस क्लिक करो तो ये देखो इसने भी ले लिया। अब जब इसको डबल क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आपका LT Spice tool open हो जाएगा और इसमें आप सीधे सीधे कोडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। क्लियर है?
Okay sir.
So this is all about our lab.
Sir
जी
सर जो लास्ट में आपने डॉट ओपी लिखा था उसका क्या मतलब होता है?
क्या चीज? डॉट ओपी मतलब ऑपरेटिंग पॉइंट एनालिसिस। इस सिमुलेटर में अपन को अब एनालिसिस करनी है, है ना? तो हम एनालिसिस करने के लिए क्या करेंगे, उसका सिंटेक्स है dot OP, operating point analysis. तो इसका मतलब होता है जैसे डॉट ओपी करते हो तो आपका जो भी सर्किट है उसके हर एक ब्रांच का करंट और वोल्टेज आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो जितने भी नेटवर्क एनालिसिस के सब्जेक्ट में जितने भी सर्किट होते थे, कहीं आप उलझ जाते थे, तो आपको अगर मैन्युअली दिक्कत हो रही है तो इस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप विद इन अ मिनट आप सॉल्व कर सकते हो कि क्या उसमें मतलब क्या वैल्यूज हैं करंट एंड वोल्टेज की। And you can calculate KCL, KVL, mesh loop analysis and all all kinds of analysis. ठीक है ना? तो इसलिए अभी मैं इसके और भी कुछ न्यूमेरिकल हैं voltage source dependent voltage source उसको सब अपन कवर करेंगे। उसके बाद अपन वीएलएसआई डिज़ाइन के टॉपिक पे जाएँगे जब तक आप थोड़े से आ, मतलब एक्सपर्ट हो जाओगे। ठीक है? एनीवन एनी डाउट और वाइंड अप करें? ठीक है बच्चों करें वाइंड अप।